नवस्कार राजनीतिक खबरों के सबसे दिल्चस्प ठीकाने में मैं रूपेश मिस्दा आप सभी का स्वागत करता हूँ सायद अवराजिस्थान की सियासत का मिजाजी बगाविती हो चला है जिस प्रकार से इन दिनों गहलोत सरकार के विधायकों की जो आक्रामकता सडक से लेकर सदन तक निकल कर सामने आ रही है उससे कही न कहीं ये साफ हो रहा है कि जैसे सामानने तरीके से सरकार चलनी चाहिए वैसे कहीं न कहीं नहीं चल पा रही है क्योंकि विधायकों की नाराजगी इसोर इसारा कर रही है या ये भी कहा जा सकता है कि एसा करने वाले विधायक विरोधी केमे के हैं, सचिन पाइलिट गुट के हैं क्योंकि जिस प्रकार से पालेट कैम के विधायक लगातार जो मुखर हो रहे हैं और सरकार की कारेप्रणाली पर जो सवाल खड़े कर रहे हैं वो जाहिर तोर पर चिंता जनक है सबसे पहले इसके शुरुवात की रमेश्क मीडाने रमेश्क मीडा के बाद मुरारी लाल मीडा मुरारी लाल मीडा के बाद वेद प्रकास तोलंकी वेद प्रकास तोलंकी के बाद अब नमबर आ जाता है बुड़ा मलानी से आने वाले विधायक हेमा राम चौधरी का और हेम हैराना अंदाज में किस प्रकार से सुभे की गहलोत सरकार पर आक्रामक है उनसे आप बखुवी वाकित हैं। लेकिन आज बात करेंगे गुडा मालानी से आने वाले विधायक हेमाराम चौधरी के उस बयान की कि आखिर उन्हें ऐसा क्यों बोलना पड़ा कि उनका ध्यान ना रखा जाये कोई बात नहीं लेकिन उनकी शेत्र की जनता को जिस प्रकार से दरकिनार किया जा रहा है वो जाह पर जब सदन के अंदर ही सरकार की कारे प्रोनाली पर अपने ही विधायक सवाल खड़े करने लगे तो कहीं ना कहीं आत्ममंथन और चिंतन का वक्त नजदीक आ जाता है इस मामलात पर अगे तफ्तीस करेंगे लेकिन उससे पहले एक बार आपको सुननी चाहिए कि सदन के अंदर हेमाराम चौधरी ने आखिर कहा चाहिए गुड़ामा ने जनता का पैसा कितने मुश्किल से वो सड़क स्विकर्ट कर वाई मेरा जी जानता है और उस पैसे को खा जाए और मैं देखता रहूं इससे का मतलब यह हुआ मुजब भी आरोब लगेंगे कि यह जो पैसे इसने दो डाई क्लोटर में जेट में कमाएगे दो डाई क्लोटर बाद में कमाएगे उसका मतलब हमाराम भी इसमें सामीलेर कमिशन लेता है ऐसा मुझब आरोब लगा है इसलिए मुझे मुझे मजबूर होकर कि यह बात यहां कहनी पड़ रही इसलिए मैं चाहूंगा कि कि CBA इसे जाज करें अगर आप दूद का दूद पानी का पानी करना चाहते हो तो इसकी CBA इसे जाज होनी चाहिए और अगर आप इसकेस को दबाना चाहते हो CBA इसे सरकार जाज नहीं करवाना चाहती है तो बले आपकी मरजिया वज़े से पैसे तो खागे वो निकलने है पर कम से कम जांस तो हो किस ने ये किस प्रकार से कैसे सदे इंदर रचा किस परसार के कैसे ये इतने क्रोड रुपे एक सडक में खाएं तो कितनी सडके बनी होता है इस आपके माध्यम से निवे दिन करना चाहूंगा तो सुना अपने हेमाराम चौधरी ने किस प्रकार सदन के अंदर अपनी बात रखी और किस प्रकार से अपनी श्रिकायत रखी अब यहाँ पर सवाल ये खड़ा हो जाता है कि आखिर राजस्थान का सियासी मिजाज ऐसा क्यों हो रहा है क्या ये माना जाए कि एक बार फिर से सूबे की सियासत में ववंडा राने के संकेत है क्योंकि जिस प्रकार से पाइलेट गुट के विधायक की जो मुखर हो रहे लगातार उससे कई प्रकार के जो संकेत निकल कर सामने आ रहे है उस पे सियासी विसलेशक अपने अलग-अलग बाइने निकाल गई है दरसल रमेश मिडा ने पहले ही कहा था कि आला कमान के समक्षों अपने शिकायत दर्ज करवाएंगे और यदि वहाँ पर भी उनकी शिकायत का निवारन नहीं किया गया तो वो इस्तीफा सौप देंगे जाहिर तोर पर पालेट कैम में अब कहीं न कहीं जो पालेट गुट के जो विधायक हैं पूर मंत्री हैं अब उनके अंदर ये बात घर कर चुकी है कि जो उनका हक होना चाहिए वो हक नहीं मिल रहा है क्योंकि जब सूबे की सियासत में बगावत का दौर चला था तब आला कमान के समक्ष पालेट गुट के सभी विधायकों ने अपनी शिकायत दर्ज करवाई थी और उसी दर्मिया ही एक कमेटी गठित की गई थी कि पालेट कैम की जो भी सुकायते हैं वो कमेटी उसका निस्तारन करेगी लेकिन इतने अर्चे बीट जाने के बाद भी हालात जसके तस्ट बने हुए है राजनीतिक नुक्तियों के दूर दूर तक कोई संभादना नहीं है मंत्रिमंडल विस्तार कब होगा इसका दूर दूर तक कुछ नजर नहीं आ रहा तो कहा जा सकता है कि कही न कहीं अब पालेट कैम के अंदर का जो पालेट गुट के जो नेता है उनके अंदर का जो सब्र है अब वो जबाब देने लगा है क्योंकि सियासत का बेहत पुराना दस्तूर रहा है कि यहां कोई इंतजार नहीं करता और अब इस बात को घटित हुए तो साल भर हो गए तो क्या यह माना जाए कि राजिस्तान के सियासत में अब एक नई रणनीती सियासी पठकता लिखी जा रही है और राजिस्तान की सियासत अब नई गरबट बैटने वाली है क्योंकि जिस प्रकार से पालेट गुट के विधायकों की जो लगातार आक्रमकता देखने को मिल रही है उससे बिलकुल यह साफ हो जाता है कि जितनी सांत राजिस्तान की सियासत नजर आ रही है उतनी है नहीं क्योंकि फोन टैपिंग का जिन्न निकल चुका है और इस फोन टैपिंग के जो जिन्न ने पिछले तकरीबन तीन-चार दिनों से जो सूबे की सियासत तलक कर रखी है वो भी किसी से जिपी नहीं है भारती जन्ता पार्टी के नेताओं की माग है इसकी CBI की जानी चाहिए लेकिन वहीं सरकार का कहना है कि उन्होंने किसी भी मंत्री और विधायक की फोन टैपिंग नहीं की है तो कहा जा सकता है कि इन दिनों राजिस्थान की सियासत ना सिर्फ प्रदेश में बलकि देश भर के अंदर सुर्ख्यों में है बैरहाल इन्हीं सुर्ख्यों के बीच अब देखना ये होगा कि जो यहां का सियासी मिजाज है वो क्या रुख पकरता है दोस्तों कल फिर हाजिर होंगे सियासत की दिल्चस्प खबर लेकर तब तक के लिए नमस्कार